Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अब तो neet postponed के लिए supreme court में भी केस दायर हो चुका है और आप ये मानकर चलो कि अब तो 100% चांसेज हो चुके हैं neet postponed होने के। मैटर यह है कि मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ में जो इंडियन स्टूडेंट हैं और वो neet 2020 एग्ज़ाम देना चाहते हैं और जिन्होंने neet 2020 का एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया है, उनके पेरेंट्स ने supreme court में केस दायर किया है कि मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ में नीट एग्ज़ाम सेंटर सेटअप करने के लिए सरकार को निर्देशित किया जाए और neet 2020 को कोविड 19 की सिचुएशन को देखते हुए postponed किया जाए। इससे पहले नीट व jee exam postponed करने के लिए पेरेंट एसोसिएशन ने एचआरडी मिनिस्टर डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक और हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर हर्षवर्धन को लेटर लिखा है। उन्होंने 15 ऐसे कारण लिखे हैं जिनमें neet postponed करवाने की मांग स्ट्रांग हो जाती है। लेटर में यह भी कहा गया है कि नीट व जेई को जब तक सिचुएशन कंट्रोल नहीं हो जाती तब तक कुछ महीनों के लिए postponed करना चाहिए। तो दोस्तों, अब तो supreme court में भी neet postponed को लेकर याचिका लग चुकी है और supreme court ने सीबीएसई की एग्जाम को ही कैंसिल कर दिया जो 1 से 15 जुलाई के बीच होनी थी। तो नीट व जेई को supreme court द्वारा postponed करना तय है क्योंकि सिचुएशन खराब ही हुई है, केसेज लगातार बढ़ ही रहे हैं। तो जब supreme court ने सीबीएसई की एग्जाम कंडक्ट करवाने की परमिशन नहीं दी तो नीट व जेई की इस कंडीशन में परमिशन कैसे मिलेगी? दोस्तों, इन सब बातों को देखते हुए ये 100% sure है कि नीट व jee postponed होना तय है। आप टेंशन फ्री होकर स्टडी करते रहें, आप तो बस स्टडी मत छोड़ो। neet postponed अवश्य ही होगी और जैसे ही इसके बारे में postponed के बारे में इंफॉर्मेशन मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। इसके बारे में जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट मिलेगी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकॉन भी अवश्य प्रेस करके रखें, जैसे ही मैं कोई वीडियो डालूं आप तक नोटिफिकेशन मिल सके। तो दोस्तों, मिलेंगे आपसे फिर नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।